तो मैं डॉक्टर शीशीर पटेल, आपका दोस्त, हेल्ट गाइड, हेल्थ मोटिवेशन स्पीकर, एड़का, एज अ काडियोलोजिस्ट, डापेटलोजिस्ट, लास्ट चार साल से पटेल हस्पिटल गुत्री वड़ोद्रा में प्रैक्टिस कर रहा हूँ, आज मैं आपको एक बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक पर मार्गेदर्शन करूंगा, जैसे के पेट का स्वास्त, जैसे के हमार आईरुवेद के हिस्ट्री में लिखा है, कि अगर आपका पेट स्वास्त है, तो आप लंबे समय तक हेल्दी रह सकते हैं और आप हमेशा हमेशा बीमार ना पड़ो, तो इसलिए मैं आपको पेट के स्वास्त के बारे में थोड़ा मारगेदर्शन करूंगा, सबसे पहली चीज जबी भी हम लोग खाना खाने बैठते हैं, खाना खाने के आधे घंटे पहले खाना खाने के बीच में, और खाना खाने के बाद एक घंटे तक पानी नहीं पीना और काफी बार प्रॉपर ना पचने के कारण कॉंस्टिपेशन भी होता है इसलिए पानी का सबसे इंपोर्टन चीज ध्यान रखना है दूसरी जब भी आप खाना खाने बैठो तो कॉंसेंट्रेशन खाने में ही होना चाहिए काफी लोगों को गलत आदती होती है टीवी खाना खाते है तो प्लीज यह सब बन कीजिए खाना खाते है और टोटली कॉंसेंट्रेशन खाने पी होना चाहिए छोटे-छोटे निवाले लेने हैं जब तक मुह में पानी ना बने तब तक अंदर नहीं उतारना है और धीरे-धीरे खाना खाना है लेटेस्ट में एक रि बीपी जैसे भी मरिया होती है इसलिए छोटी-छोटी निवाले लेने हैं जब तक मुह में पानी ना बने तब तक अंदर नहीं उतारना है और खाना खाते वग बोलिये मत जो भी लोग खाना खाते वग बहुत ज्यादा बाते करते हैं फोन पे या किसी से बात करते हुए खाना खाते उसके कारण जो गयास होता है उसके कारण काफी बढ़ खाई भी चांसेश होते इसलिए खाना-खाते वग बात नहीं करनाुआ और खाना-खाने के बाद मिनिमाग गंटे तक आपको पानी नहीं पीना है अब जबी भी आप खाना खाने के एक घंटे बाद पानी पीना चालू करो तो पानी मूँ को लगा के पीना है उपर से नहीं पीना है और पानी भी धीरे धीरे पीना है जो लोग बहुत ही फास्ट पानी पी जाते हैं उसके साथ में जो एर सॉलो हो जाती है उसके कारण भी का खूकाड़ू पानी पोला जता है अगर अगर आप उस टाइम पे पिए हो तो जो कोलेस्टॉल एपसॉप्ष्वशन होता है वह काफी हत्त कम हो जाता है और उसके कारण वजन मैंटेन रहने में मदद होती है और कोलेस्टॉल कम करने में भी मदद होती है अब खाना खाने के काफी लोगों को तुरंट सो जाने के आदत होती है तो प्लीज खाना खाने के बाद तुरंट मत सो जाई है खाना खाने के बाद मिनिमम दो गंटे तक सोना नहीं है अगर आप खाना खाने के बाद तुरंट सोते हो तो शायद आपको आपका वजन बढ़ सकता है डाइबेटी के बाद दो घंटे तक नहीं सुना और अगर नहीं है तो उससे बचने के लिए आपको खाना खाने के बाद काफी लाबदायक होता है हमने काफी सारे पेस्टन्स पर यहन उसके यूज किये हैं और काफी सारे पेस्टन्स को इससे फायदे भी हुए इसलिए प्लीज ऐसे लोगों तक सेर कीजिए और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बे रेग्यूलर हेल्थ रिलेटेड वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे जैहिन